हालेलुया, आप सभी को जय मसीह की। दोस्तों आज की वीडियो के अंदर हम देखेंगे पांच ऐसे परमेश्वर के दास, परमेश्वर ने उन्हें इस्तेमाल कर कर भारत के अंदर बहुत अद्भुत तरीके से सुसमाचार को फैलाया। परमेश्वर ने उनको इस रीति से इस्तेमाल किया कि आज जो लोग परमेश्वर को नहीं जानते थे वह लोग भी परमेश्वर को जानने लगे और परमेश्वर ने उनके द्वारा बहुत से अद्भुत चमत्कारों को किया और परमेश्वर उनके द्वारा बहुत से लोगों के जीवन में आशीष को लेकर आया। तो दोस्तों आज की वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि आज की वीडियो के अंदर हम देखने वाले हैं भारत के अंदर पांच ऐसे परमेश्वर के दास जिनके द्वारा सुसमाचार भारत के अंदर बहुत अद्भुत रीति से फैला। तो दोस्तों आइए हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों आप सभी लोग पॉल दिनाकरन को तो जानते ही होंगे। परमेश्वर के दास पॉल दिनाकरन के द्वारा परमेश्वर ने बहुत अद्भुत चमत्कारों को किया। परमेश्वर ने उनके द्वारा बहुत से लोगों तक सुसमाचार को फैलाया। आज बहुत से लोग जानते हैं कि पहले भारत के अंदर इतने लोग परमेश्वर के बारे में नहीं जानते थे और भारत के अंदर परमेश्वर के दास पॉल दिनाकरन के द्वारा आज बहुत से ऐसे लोग हैं जो उनके द्वारा परमेश्वर को जानने लगे। परमेश्वर का वचन पॉल दिनाकरन के द्वारा उनकी जिंदगी में आया। और आप जानते हैं पॉल दिनाकरन के द्वारा बहुत से ऐसे परमेश्वर के दास हैं जो खड़े हुए और आज बहुत सी अच्छी सेवकाई को कर रहे हैं। तो दोस्तों पॉल दिनाकरन की चर्च चेन्नई के अंदर लगती है, आप उनका एड्रेस देख सकते हैं। तो दोस्तों सच में परमेश्वर पॉल दिनाकरन को बहुत अद्भुत रीति से इस्तेमाल करता है। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं डॉक्टर जयपॉल के बारे में। डॉक्टर जयपॉल के द्वारा परमेश्वर ने बहुत अद्भुत तरीके से काम किया। परमेश्वर के दास डॉक्टर जयपॉल के द्वारा आज बहुत से लोगों ने सुसमाचार को पाया और उनकी ज़िंदगी में परमेश्वर ने अद्भुत तरीके से काम किया। डॉक्टर जयपॉल की सेवकाई चेन्नई के अंदर है और आप सभी लोग जानते हैं आज चेन्नई से ही पूरे भारत के अंदर सुसमाचार फैला है। तो दोस्तों जैसे कि यीशु मसीह का एक चेला था थोमा, उन्होंने भी अपनी सेवकाई चेन्नई से ही शुरुआत की थी। तो दोस्तों आज आप देख सकते हैं चेन्नई के द्वारा आज पूरे भारत के अंदर बहुत अद्भुत तरीके से सुसमाचार फैलाया जा रहा है। आज भारत के अंदर ये ऐसे बहुत सारे परमेश्वर के दास हैं जो अद्भुत तरीके से परमेश्वर का सुसमाचार फैला रहे हैं। आज उनके द्वारा बहुत से लोग मसीह को जान रहे हैं, उनके द्वारा परमेश्वर का वचन जो कि आज पूरी धरती पर फैल रहा है। तो आइए अब हम देखते हैं डॉक्टर सतीश कुमार जी के बारे में। परमेश्वर के दास डॉक्टर सतीश कुमार चेन्नई के अंदर सेवकाई करते हैं। आपने इनकी चर्च का नाम सुना होगा कलवरी टेम्पल, और कलवरी टेम्पल के द्वारा बहुत से ऐसे लोग हैं जिन्होंने परमेश्वर का सुसमाचार सुना। इनका प्रोग्राम जो कि टीवी पर आता था और उस टीवी प्रोग्राम के द्वारा भी बहुत से ऐसे लोग हैं जिन्होंने परमेश्वर का सुसमाचार सुना और वह लोग परमेश्वर पर विश्वास करने लगे। कलवरी टेम्पल इनकी मिनिस्ट्री बहुत ज़्यादा फेमस थी और उस टाइम पर बहुत से लोगों ने परमेश्वर पर विश्वास किया और परमेश्वर का इनके द्वारा बहुत से लोगों तक सुसमाचार पहुंचा। और इसी तरह परमेश्वर इनकी मिनिस्ट्री में आज भी काम करता है और आज भी इनकी मिनिस्ट्री के द्वारा बहुत से लोग हैं जो परमेश्वर का सुसमाचार को सुनते हैं और वह लोग परमेश्वर को विश्वास करते हैं। परमेश्वर उनकी जिंदगी में आशीषों को लेकर आता है। तो आइए अब हम देखते हैं अपोस्टल ankur narula जी के बारे में। अपोस्टल ankur narula जी के द्वारा पंजाब के अंदर बहुत से लोगों ने सुसमाचार को सुना।
पंजाब के अंदर बहुत से ऐसे लोग थे जो मसीह को जानते भी नहीं थे, परमेश्वर पर विश्वास भी नहीं करते थे। मगर मैं आपको बता दूं, अपोस्टल ankur narula जी के द्वारा आज पंजाब के अंदर बहुत से ऐसे लोग हैं जो परमेश्वर पर विश्वास भी करते हैं और परमेश्वर का सुसमाचार भी फैलाते हैं। आज अपोस्टल ankur narula जी के द्वारा परमेश्वर ने बहुत से लोगों को आशीषित किया और अपोस्टल ankur narula जी को परमेश्वर बहुत अद्भुत रीति से इस्तेमाल करता है। तो दोस्तों, आप इनकी चर्च में भी देख सकते हैं, आए संडे इनकी चर्च में बहुत से लोग आते हैं और परमेश्वर का सुसमाचार सुनते हैं। पंजाब के अंदर इनकी सेवकाई को 15 साल हो चुके हैं और परमेश्वर इनके द्वारा सच में अद्भुत वचन को बांटता है। तो दोस्तों, आइए अब हम देखते हैं जिनकी सेवकाई को बहुत कम समय हुआ और परमेश्वर ने उन्हें बहुत ज़्यादा ब्लेस किया। आज उनके द्वारा भारत के अंदर नहीं पूरी दुनिया भर के अंदर बहुत से लोग हैं जो परमेश्वर के दास prophet bajinder singh जी को जानते हैं और परमेश्वर के दास prophet bajinder singh जी के द्वारा आपने बहुत से अद्भुत चमत्कारों को देखा होगा। परमेश्वर के दास prophet bajinder singh जी के द्वारा बहुत से अद्भुत चमत्कार हुए। परमेश्वर के दास prophet bajinder singh जी के द्वारा आप सभी लोग जानते हैं चंडीगढ़ और जालंधर दोनों जगह पर उनकी चर्च लगती है और दोनों जगह पर परमेश्वर के दास prophet bajinder singh जी को परमेश्वर बहुत अद्भुत तरीके से इस्तेमाल करता है। और इनकी सेवकाई को 7 से 8 साल हुए हैं, मगर परमेश्वर ने इन्हें बहुत अद्भुत तरीके से ब्लेस किया और बहुत जल्दी इनकी सेवकाई को बढ़ाया। तो दोस्तों, ये थे हमारे 5 ऐसे परमेश्वर के दास जिनके द्वारा परमेश्वर बहुत अद्भुत तरीके से काम करता है और भारत के अंदर नहीं बल्कि दुनिया भर के अंदर इन्हीं के द्वारा सेवकाई को फैला रहा है। आज परमेश्वर का सुसमाचार इनके द्वारा पूरी धरती पर फैल रहा है। तो दोस्तों, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल आइकन को ऑन जरूर करें।